कण कण में, हर जगह में, तुम जहाँ तक नज़र फैलाओगे उस हर जगह पर मेरा अस्तित्व है और मैं वहाँ पर वास करता हूँ। तुम्हें क्या लगता है कि मैं सिर्फ और सिर्फ शिरडी के मंदिर में ही वास करता हूँ? बिल्कुल भी नहीं। मेरा वास तो वहाँ भी है जहाँ तुम सोच नहीं सकते। मैं वहाँ पर रहता हूँ जहाँ पर किसी की नज़र नहीं जा सकती, जहाँ पर किसी की निगाह नहीं जा सकती और जहाँ पर किसी की सोच नहीं जा सकती। मैं वहाँ पर भी रहता हूँ। और मुझे अपने बच्चों के बारे में सोचने के लिए उनके पास होने की ज़रूरत नहीं होती है। मेरा एहसास होना ही बहुत होता है और मैं कहीं भी रहूँ, मैं अपने बच्चों के बारे में उतना ही सोचता हूँ, उतना ही ध्यान रखता हूँ जितना कि एक माँ बाप रखते हैं। ऐसा नहीं है अगर मैंने अपना बच्चा कहा है तो मुझे पता होता है कि मुझे अपने बच्चों के बारे में कैसे ध्यान रखना है, कैसे उनका ख्याल रखना है। वो फिर भी एक बार मुझे भूल सकते हैं, लेकिन मैं अपने बच्चों को कभी नहीं भूलता। ना ही मैं उनका ध्यान रखना भूलता हूँ और ना ही मैं उनकी परवाह करना भूलता हूँ। मुझे हर पल पता होता है कि मेरे बच्चों को क्या और कब चाहिए और मैं उस वक्त पर उनको वो चीज़ें ज़रूर देता हूँ जो उनको ज़रूरत होती है और जो उनकी ख्वाहिशें होती हैं। अगर मैं सही काम का फल दे सकता हूँ तो एक बात का यकीन रखना कि मैं हर गलत काम का परिणाम भी देता हूँ। हो सकता है परिणाम के लिए थोड़ा सा वक्त लग जाए, लेकिन बुरे काम का नतीजा ना मिले ये हो ही नहीं सकता। मैं गलत करने वालों को जवाब ना दूँ, ऐसा कभी ना तो हुआ है और ना कभी होगा। हाँ, इतना ज़रूर होता है कि उनको मैं सुधारने के बार बार मौके देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा बच्चा जो गलत रास्ते पर चल रहा है उसको सुधरने का एक मौका तो मिलना चाहिए, पर मैं एक मौका नहीं, मैं तो कितने मौके देता हूँ ताकि वो सुधर सके। लेकिन अगर उसके बावजूद भी उनको ऐसा लगता है कि वो गलत करते जाएंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा, तो ये उनकी गलतफहमी है। उनकी गलतफहमी दूर करना मेरा फ़र्ज़ भी है और मैं वो गलतफहमी दूर भी करता हूँ। जब मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा गलत रास्ते पर चले जाते हैं और वो कभी सुधरना ही नहीं चाहते, और जब उनको ऐसा लगने लग जाता है कि जो कुछ वो कर रहे हैं उसके कर्ता वही हैं, तो फिर मुझे उनकी उस गलतफहमी को दूर भी करना पड़ता है और उनको उनकी सज़ा भी देनी पड़ती है जो गलतियां वो करते जा रहे हैं, और वो सज़ा के हकदार भी होते हैं। और ये ज़रूरी भी होता है कई बार किसी को सही रास्ते पर लाने के लिए, कई बार बच्चों को आईना दिखाने के लिए उनको कड़ी सज़ा भी देने की ज़रूरत होती है। पर तुम इन सब से बहुत दूर हो, क्योंकि तुम जो है तुम हर काम करने से पहले मुझ पर ही छोड़ देते हो। और मुझे इतना पता है कि जब तुम मुझ पर वो काम छोड़ते हो तो तुम गलत कर ही नहीं सकते हो, क्योंकि तुम्हें पता होता है कि तुम्हारे बाबा को क्या पसंद है और क्या नहीं। ये कुछ चीज़ें हैं जो मुझे बहुत पसंद है तुम्हारी। बस ऐसे ही रहना हमेशा, खुश रहो, सदा खुश रहो।